वालेकुम जी। तो ये अब छोटा सा एक लंबा सा सफ़र होगा, इंशाअल्लाह अल्लाह करे खैरियत से गुजर जाए। तो मैं कराची से लाहौर के लिए निकल पड़ा हूँ और सुज़ुकी Baleno के ऊपर निकला हूँ, जो मेरी पुरानी सी गाड़ी है। उम्मीद है कि ये मुझे धोखा नहीं देगी। और इस वक्त हो रहा है टाइम दस बजने में कोई पंद्रह बीस मिनट है। तो इरादा ये है कि अगर तो धुंध ना हुई तो एक ही गो में, और अगर धुंध हुई तो I stop over either in Sukkur और in Multan somewhere, let's see. साथ जो है ना हम इसकी fuel average भी देखेंगे कि इस गाड़ी ने हमें कितनी fuel average दी है। तेरह सौ सीसी की Baleno two thousand model है और अभी तक मैंने टैंक जो फुल कराया था उसके बाद तो ये पच्चीस किलोमीटर चल पड़ी है। और let's see के ये मुझे लाहौर तक कितने फ्यूल में लेके जाती है। अभी मैं गुज़र रहा हूँ शाहराह फैसल पे, जो ब्रिज है मुझे इसका एग्जैक्टली नाम नहीं पता, लेकिन ये एयरपोर्ट से पहले ब्रिज आता है, इस पे से मैं गुज़र रहा हूँ। और इसके बाद मोटरवे हिट करेंगे हैदराबाद ऑनवर्ड्स, फिर again it'll be Grand Trunk Road कहते हैं हम उसे, लेकिन है वो इंडस हाईवे या सुपर हाईवे या पता नहीं कौन सी हाईवे, लेकिन उसको कहते हैं हम GT road है, उस पर चढ़ जाएंगे, फिर दोबारा मोटरवे पे चढ़ेंगे and then there'll be motorway Sukkur से लेके लाहौर तक। मैंने बहुत दफ़ा ये जर्नी किया है और मैंने मोस्टली या कैमरी के अंदर या सिविक के अंदर या फिर जीप के अंदर किया है। हाँ, एक दफ़ा छः सौ साठ सीसी की लैपन में भी किया था, वो भी दो सौ बारह दो हज़ार बारह मॉडल की थी। खैबर में भी मैंने सफ़र किया है बहुत लंबा, आप समझे कि ग्वादर से लेके लाहौर तक का, लेकिन वो सन दो हज़ार चार की बात है। इसके अलावा Baleno में मैंने दो हज़ार नौ में, दो हज़ार दस में लाहौर और कराची किया है, तब तो मोटरवे का नाम और निशान नहीं था। तो देखते हैं अब ये मुझे क्या fuel average देती है। अच्छा जी, हम मोटरवे के ऊपर चढ़ गए हैं, टाइम हो रहा है दस बज के दो पंद्रह मिनट और अब हम हैदराबाद तक इंशाल्लाह, ये सो कॉल्ड मतलब मोटरवे पता नहीं कैसे है ये, आप देखें इस मोटरवे के ऊपर दुनिया की हर चीज़ चल सकती है, चाहे वो खोता गाड़ी हो, रेड़ा गाड़ी हो या मोटरसाइकिल हो। और और बहरहाल फिर भी बहुत बड़ी फैसिलिटी है, अल्लाह का शुक्र है कि पहले ये इतनी मैनेज नहीं थी, अब ये बेहतर हो गई है। मतलब पहले तो ये मोटरवे थी नहीं, लेकिन अब एटलीस्ट मोटरवे का नाम ज़रूर है। लेकिन इसको आप उस तरह की मोटरवे ना समझें, ये राइट और लेफ़्ट साइड से कॉर्डन नहीं है और एंट्रीज इसके ऊपर कहीं से भी आप चढ़ सकते हैं। लिहाजा इस टॉल का कोई मुझे मकसद कोई ख़ास समझ में आता नहीं है, लेकिन ये टॉल लेते हैं। देख रहे हैं कि मोटरवे के ऊपर जो है ना हर किस्म की ट्रैफिक समेत बंदों के समेत गधों के घोड़ों के सारे हैं। तो ये वो उस तरह की क्लासिकल मोटरवे नहीं है, इस पे आपने डिफेंसिव ड्राइविंग करनी है। लेफ्ट साइड के ऊपर आपके सारा जो है ना बहरिया टाउन है कराची का, और यहाँ पे उसकी मेन एंट्रेंस भी आएगी, जो कि देखिए आप I love you Bahria Town. ये बड़ी अच्छी जगह बनाई है। ये मेन एंट्रेंस थी जो इनकी बेचारों की साड़ दी थी, लेकिन इन्होंने दोबारा डेवलप कर ली और ये काफ़ी मतलब क्वालिटी रेजिडेंस है। ऑल्दो इसके कुछ मैरिट्स और डीमेरिट्स हैं, लेकिन मुझे बड़ी पसंद है। जी डी एच ए सिटी आ गया कराची का, और ये डी एच ए सिटी का इंटरचेंज है जो इस मोटरवे के ऊपर उन्होंने बनाया हुआ है, और इसके अंदर से हम गुजरेंगे और सीधा चलते जाएंगे। Welcome to D H A city हो गया जी। तो आप ये देख सकते हैं कि कराची और कराची का डी एच ए और फिर कराची का D H A city. D H A city वाकई एक सिटी है जो मेरे ख्याल में कोई चालीस मिनट की ड्राइव के ऊपर है। चालीस भी नहीं बल्कि ज़्यादा समझ लें आप। लो जी, हम ये एम नाइन या हैदराबाद की मोटरवे एग्ज़िट करने लगे हैं और इसके बाद से फिर हम होंगे ग्रैंड ट्रंक रोड या जीटी रोड के ऊपर, और हम देखते हैं कि सैलाब के बाद जीटी रोड के क्या हालात हैं। अल्लाह करे कि हालात ठीक हों, बस ये अल्लाह मियाँ से दुआ करनी चाहिए कि सारों के लिए हालात ठीक रहें। ऑलराइट। अच्छा जी, ये पेट्रोल हम पहली दफ़ा रिफ्यूल कर रहे हैं इसके अंदर, और पेट्रोल इसमें तकरीबन कोई इतना डला है और फुल हो गई है। ये पेट्रोल मैंने दोबारा फुल करा दी है, तो ये अभी चली है one hundred seventy three kilometres और इसमें ten point something something petrol डला है, और एक सौ दस एक सौ सौ और पचानवे के बीच में मैंने मेंटेन किया था। आगे देखते हैं कि क्या हालात होते हैं। और मैं हूँ अभी हैदराबाद हैदराबाद। अच्छा जी, अब यहाँ पे हम इसका पेट्रोल ये ज़ीरो ज़ीरो कर दिया। अब हम देखेंगे नेक्स्ट स्टॉप के ऊपर। अभी तक हमने दस लीटर और कितने ten point seven five litres डलवा लिया है पेट्रोल इसके अंदर। जो है ना, अब मैं जीटी रोड के ऊपर नहीं चढ़ा, मैंने सोचा कि मैं इंडस हाईवे के ऊपर ट्रैवल करूँ। सो अब मैं इंडस हाईवे से ट्रैवल करूँगा और ये बाईपास कर देगी काफ़ी सारा कुछ, और मैं सक्खर अप्रोच करूँगा। पहले यहाँ से लाड़काना जाऊँगा और लाड़काना से मैं अप्रोच करूँगा सक्खर। ये आपके सामने एक अदद पावर स्टेशन है। ये बड़ा पुराना पावर स्टेशन है, लेकिन अब ये माशाल्लाह रेनोवेट हो गया और अब ये यहाँ पे आपको नई चिमनी, नया कूलिंग टावर नज़र आ रहा होगा। ये इसको कोटड़ी का पावर स्टेशन बोलते हैं और ये हैदराबाद के साथ जामशोरो, सॉरी कोटड़ी कह रहा हूँ, जामशोरो और कोटड़ी और हैदराबाद की ट्रायंगल के बीच में है। और ये बहुत पुराना पावर स्टेशन है। इसकी पुरानी मशीनें आपको राइट साइड के ऊपर इस चिमनी के नज़र आ रही होंगी और ये लेफ़्ट साइड के ऊपर ये नई मशीनें हैं इसकी। और अभी तकरीबन ये कंप्लीट हो चुका हुआ है और प्रोडक्शन भी दे रहा है। एक बड़ी चिमनी बन रही है अभी, आ, शायद इससे इन्वायरमेंट की पोल्यूशन को थोड़ा सा इम्प्रूव कर सकें ये। बाकी आ, अच्छा लगता है इस तरह से नई नई चीज़ें बनी हुई देख के, खूबसूरत। ये देखिए जी, फ्लड आके चला गया, लेकिन अभी भी जो है ना आपको पानी नज़र आएगा रोड्स के किनारे। इसकी वजह ये है कि यहाँ ये सेम का एरिया है, यहाँ पे पानी जज्ब भी नहीं होता भैया। और कितना कोई इवापोरेट हो, बीच में और बारिश हो गई हल्की सी तो बस गेम पूरी हो जाती है। तो ये सिलसिला है। अभी अल्हम्दुलिल्लाह मैं चलाई जा रहा हूँ गाड़ी और एवरेज स्पीड जो है ना मेरी ये होती हैं सौ और एक सौ दस के बीच में ये चल रही है जी। तो अभी भी इंडस हाईवे के ऊपर चल रहा हूँ मैं। ये बीच में कहीं डबल हो जाती है, कहीं सिंगल हो जाती है, लेकिन अमेजिंग रोड है, very nice effort by the engineers and the planners whosoever has planned it. बहुत खूबसूरत लैंडस्केप आप देख सकते हैं इर्द गिर्द, मतलब सामने आपको पहाड़ नज़र आ रहे हैं, लेफ्ट साइड के ऊपर विल्डरनेस, एब्सोल्यूट विल्डरनेस, खूबसूरत। कहीं पे आपको कुछ छोटे मोटे दरख्त नज़र आ जाते हैं, खूबसूरत काम किया हुआ है जी। और अल्लाह का शुक्र है अभी तक अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी has performed really well और hundred and ten K P H के बीच में मैं इसको चला रहा हूँ और अल्लाह का शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह फ़िलहाल she is behaving perfectly fine और इंशाल्लाह ऐसा ही रहेगा। लैंडस्केप देखिए जनाब, पाकिस्तान बहुत खूबसूरत है। हम लोग ट्रैवल ही नहीं करते। ये आप गाड़ी पे निकलें और एक ट्रिप ज़रूर लगाएं, एक स्ट्रेच ज़रूर लगाएं। इस्लामाबाद है या पेशावर है, जहाँ भी रहते हैं वहाँ से निकलें और आएँ कराची तक, और कराची से further towards west Gwadar, Pasni, Ormara, Gionee all the way जाइए ईरान के बॉर्डर तक। आप एंजॉय करेंगे। सब तो नहीं, जिनको शौक़ है इस तरह की जगह देखने का। अब ये देखिए स्टेशन है ऊपर, ऊपर एक अदद स्टेशन है ऊपर, नीचे से शायद नज़र आ रहा हो आपको, देखें तो ये पहाड़ी के ऊपर जो है ना हमारे लेफ़्ट साइड के ऊपर रेलवे लाइन चल रही है और पैरेलल में हम रोड के ऊपर है। स्पीड वही सौ एक सौ दस सेवन हो गया जी। इधर भी हर जगह पे I love हुआ हुआ है। ये बड़ी अच्छी बात है माशाल्लाह। अपनी आइडेंटिटी से, अपने शहर से सबको प्यार होना चाहिए और ज़ाहिर है हमारी आइडेंटिटी तो पाकिस्तानी है, लेकिन जो जो एरिया जहाँ जहाँ से हम लोग बिलोंग करते हैं उसको ओन ज़रूर करना चाहिए। ओनरशिप जो है ना पाकिस्तान की सबसे बड़ी कमज़ोरी है। क्या खूबसूरत, अभी दादू से around twenty kilometre short, beautiful. ये देखिए पानी जो है ना सड़क से ऊपर है और इन्होंने इसको कार्डन ऑफ किया हुआ है। अभी ये सड़क के राइट साइड के ऊपर और लेफ़्ट साइड के ऊपर दोनों तरफ अभी तक पानी है। ये मतलब आप देख सकते हैं। तो ये होता है भाई फ्लड, बेचारा आ गया, अल्लाह मियाँ ने कहा फ्लड ले आओ और इधर हमारा सत्यानाश। ये हमारी किस्मत में था। अभी नींद नहीं आ रही, लेकिन नींद नहीं आ रही, हाँ नींद नहीं आ रही, वैसे थोड़ा सा लेथार्जिक सा फील कर रहा हूँ। I think I have a cup of tea somewhere. तो ये सिलसिला है। और पीछे रोड के ऊपर बेशुमार टेंट टूंट लगे हुए थे और रोड एक तरफ से बंद की हुई थी।
चलें, हमने लाड़काना से थोड़ा सा आगे गढ़ी खुदा बख्श की तरफ टर्न किया है और गढ़ी खुदा बख्श से अब हम कनेक्ट करेंगे सक्खर को। चूँकि जीटी रोड बिल्कुल थकी हुई है, टूटी हुई है और वो रिपेयर होगी तो होगी तो होगी, जब भी होगी। तो ये रोड फिर भी बहुत बेहतर है और इसके ऊपर ऑब्वियसली इतनी इंडस्ट्रियल ट्रैफिक नहीं है, लेकिन रोड की क्वालिटी is Fairlie good, मतलब मुझे कोई खड्डे खुड्डे नहीं लग रहे। ये देखिए, हम आगे आ, रास्ते में बेनज़ीर भुट्टो की कब्र के ऊपर, यहाँ पे बेनज़ीर भुट्टो को दफन किया हुआ है। अच्छा जी, तो हम पहुँच गए सक्खर। गाड़ी चल चुकी इतनी, और ये हमारे लेफ़्ट साइड के ऊपर बहुत ही आइकॉनिक गोरों का बनाया हुआ सक्खर बैराज है और इस पुल के नीचे है अल्लाह भला करे दरियाए सिंध। आ, मेरा मूड तो है यहाँ से निकलूँ, निकल के दिखाऊँ आपको, लेकिन टाइम थोड़ा सा जो है ना ज़्यादा कीमती मुझे लग रहा है। तो ये आप देखिए, सारा सक्खर बैराज चल रहा है, उसके ऊपर भी ट्रैफिक चलती है, इस पे भी ट्रैफिक चलती है। और एक इस तरह का एक ना रोड़ी का ब्रिज भी है, वो ज़रा थोड़ा सा उसके उस दूसरी तरफ है। ये वाला जो है सक्खर बैराज कहलाता है। इससे पानी को ये खोलते बंद करते हैं फ्लड्स के दौरान या एक्स वाई जेड।